सुंदर जी, आपने परसों सुना था तन की साधना के बारे में। तन को स्थिर रखने का क्या लाभ है? मैंने कहा था कि इसके बाद जो चर्चा होगी, मन को स्थिर कैसे रखना है, जीव की साधना क्या है और आत्मा की साधना क्या है। जब आप आरती करते हैं तो क्या गाते हैं? तन मन जीव निछावर किन्नो श्री महामत चरणों लाग। राज्य को आपके तन के निछावर से क्या लेना देना है? लेकिन कहा गया है तन मन जीव निछावर किन्नो श्री महामत चरणों लाग। तन मन और जीव का निछावर होगा तभी आत्मा अपने प्राणेश्वर से मिलेगी। हमको, हम कह तो देते हैं, हम संसार के सबसे झूठे व्यक्ति हैं। प्रतिदिन आरती करते हैं, कहते हैं कि मेरा तन, मेरा मन, मेरा जीव आप पर समर्पित है, लेकिन करते कुछ नहीं है। चितवनी करने बैठेंगे, आधा घंटा एक घंटे के बाद जल्दी से उठ जाएंगे कि कमर में दर्द हो रही है। तन को जरा भी कष्ट देना नहीं। तन को राज्य को रिझाने के लिए हम साधना में प्रयुक्त नहीं कर रहे हैं। मैंने कहा था आपको कि आप कम से कम दो घंटे नहीं तो एक घंटे के तो बिना हिले डुले बैठने का अभ्यास कीजिए। राज्य के प्रेम में आपका तन इस तरह से लग जाए कि दो घंटे तीन घंटे जितना हो सके बिना हिले डुले, खुजलाए भी नहीं। आप ध्यान करने बैठे हैं, कभी इधर खुजला रहे हैं, कभी इधर खुजला रहे हैं, तो आपका मन खुजलाने पर चला गया। तो तन के आसन के भंग होने से मन का भी आसन भंग हो जाएगा। जैसे एक पांच मंजिली इमारत है, नीचे की नींव निकाल दीजिए तो क्या होगा? पांच मंजिल भर भरा कर गिर जाएगी। तन का आसन सिद्ध नहीं होगा तो मन और जीव का भी आसन बेकार हो जाएगा। ये पहली कक्षा जरूर है, लेकिन देखिए दुनिया का बड़ा से बड़ा विद्वान बिना पहली कक्षा के आगे नहीं पढ़ता। पहली कक्षा में तो सबको जाना पड़ता है। उसी तरह से तन का आसन सिद्ध किए बिना आप कभी भी चितवनी नहीं कर पाएंगे। शास्त्र में क्या कहा गया है? आसीना संभवात। मैंने परसों भी इस सूत्र को बोला था कि जो दृढ़ आसीन होकर ध्यान नहीं कर, बैठ नहीं सकता, वो चितवनी क्या करेगा? चलते फिरते चितवनी नहीं हुआ करती, उसको भावलीनता कहते हैं। जिसे रामकृष्ण परमहंस हुए, चैतन्य महाप्रभु हुए, वो भाव विभोर हो जाते थे, भाव में नृत्य भी करने लगते थे। रामकृष्ण परमहंस भी, चैतन्य महाप्रभु भी, लेकिन वो समाधि नहीं है, वो भाव समाधि है। भाव समाधि किसको कहते हैं? भाव में इतना डूब जाना कि अपने को भुला देना, ये भाव समाधि है। इससे साक्षात्कार नहीं होता। एक मन में आभास बना रहता है कि मेरा प्रीतम ऐसा है, प्रेम के आंसू बहते हैं, लेकिन ये सर्वोच्च मंजिल नहीं है।
आप इसमें धोखा मत खाइएगा कि हमने मंजिल को पा लिया है। विशेषकर बहनों से बहुत बड़ी भूल होती है कि आध्यात्मिक क्षेत्र में थोड़ी सी प्राप्ति हो जाती है तो समझती हैं कि हमने मंजिल को पा लिया और दस जगह ढिढोरा पीट देती हैं, उनकी मंडली भी खड़ी हो जाती है। ऐसे ही हुआ है, आज समाज में कई श्यामा जी बनी हुई हैं, कोई राजी भी बनी हुई है। थोड़ी सी उपलब्धि क्या हुई, उन्होंने सोचा जैसे कोई आठवीं क्लास पास कर ले और सोचा कि हमने पीएचडी कर ली है। ये बहनों से बहुत बड़ी भूल हो रही है और हमारे समाज में जानते ही हैं, कई सुंदर साथ पुरुष सुंदर साथ राज्य कहलाते हैं, कई बहनें श्यामा जी कहलाती हैं। आप परमहंस कहलाइए, Satguru कहलाइए, ब्रह्मणि कहलाइए, परात्म की दृष्टि से आप राज्य हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन दूसरों को भी तो आप उसी स्तर पर देखिए तब तो बात ठीक है, लेकिन दूसरों को अपने अनुयायी मान लेते हैं। कोई आपके लिए पानी ला रहा है, कोई कुर्सी ला रहा है, कोई सेवा में लगा है, इसका मतलब आप जब आपका तन माया का तन है, आप भी सुंदर साथ है तो उनको भी सुंदर साथ की दृष्टि से देखिए, लेकिन आप स्वयं राज्य बन जाएंगे या श्यामा जी बन जाएंगे और दूसरों को अपने से छोटा समझेंगे तो आप तो कलंक लगा रहे हैं। यह शोभा केवल महामती को है। कोई दूजा मर्द न कहावे, एक मेहदी पाक पूरन, सब थे बड़ी मुझे करी ऐसी करी न कोई। इस जागनी लीला में महामती के सिवाय किसी को भी अक्षरातीत कहलाने की शोभा नहीं है। तो मैं वही बात बता रहा था कि हमारे ऊपर तन का आवरण है, मन का आवरण है, जीव का आवरण है। इसे किसको समर्पित कर देना है? राज्य को। मन का जो आसन है वो कैसे सिद्ध होगा? देखिए, मैं आपको एक बात कहता हूं। कठोपनिषद में एक बात कही गई है, बुद्धिम तो सारथिम वित्त। बुद्धि क्या है? सारथी, एक रथ है। मन को क्या कहा गया है? लगाम। एक रथ है जिस पर जीव बैठा हुआ है, रथी है। रथी कौन है? जीव। सारथी कौन है? मन। लगाम क्या है? बुद्धि। और इंद्रियां क्या है? घोड़े। यदि सारथी की लगाम जरा सी ढीली हो जाती है तो क्या होगा? इंद्रियां अपने रास्ते से भटक जाएंगी, तो गड्ढे में कौन गिरेगा? जो रथ पर बैठा हुआ है।
मन तो सारथिम विद, बुद्धिम तो सारथिम विद मन पग्रहम एवं च। बुद्धि रूपी सारथी यदि सही है, बुद्धि रूपी सारथी सही है तो लगाम भी सही तरीके से पकड़ेगा। यदि सारथी कच्चा है, उसको लगाम पकड़ने का ढंग नहीं तो रथ को नियंत्रित कैसे करेगा? वो तो घोड़े चले जाएंगे। बुद्धि कैसे बनती है? आहार से। देखिए सुंदर साथ जी, जब मैं कहता हूँ कि आहार में शोधन की आवश्यकता है तो आपको लगता है कि हम, हमें और ऊपर बहुत ज़बरदस्ती की जा रही है। मैं पन्ना जी से आया, जो रास्ते में कुछ ऐसा भोजन किया जो साधना के अनुकूल नहीं होता है, यानी पूड़ी खा ली, थोड़ी सी दही खा ली, कुछ और भी चीज़ें थी। कल रात तक मेरा आसन सिद्ध नहीं हो पा रहा था, मैं बैठ नहीं पा रहा था शांति से। और आप लोग तो जो प्रतिदिन मिर्चें खाते हैं, खूब कड़क कड़क चाय पीते हैं, यहाँ भी कुछ सुंदर साथ है ना जिनको कड़क चाय की आदत है, तड़प उठते हैं सवेरे सवेरे, उतनी तड़प राज्य के लिए आ जाए तो पता नहीं क्या हो जाए। आपको मिर्च नहीं मिले तो व्याकुल, चाय नहीं मिले तो व्याकुल। तो आप बताइए उसका जब अंश शरीर में जाएगा तो आपका आसन कैसे सिद्ध होगा? आप बैठने के तो बैठेंगे, लेकिन कभी हाथ हिलाएंगे, कभी पीठ खुजलाएंगे, कभी पैर हिलाएंगे, ध्यान कहाँ से लगेगा? आप दूसरों को बताते फिरेंगे कि मैं तीन घंटा बैठ गया, छः घंटा बैठ गया, लेकिन ध्यान से तो आपको दूर हो जाएंगे, क्योंकि आपके रथ का जो सारथी है वही कच्चा है, उसको लगाम पकड़ने का ढंग नहीं है। यदि सारथी कमजोर है तो लगाम को गलत तरीके से पकड़ेगा, लगाम गलत है, मन पर नियंत्रण नहीं हो पाएगा तो इंद्रियां तो भटकेंगी। आप देखिए, एक संसारी व्यक्ति बाजार में जाता है तो उसकी नज़र किस पर होती है? अच्छी अच्छी दुकानों पर, खाने के लिए क्या बिक रहा है, बाह्य सौंदर्य पर भटकता फिरेगा, संसार के आकर्षणों में भटकता फिरेगा। यजुर्वेद के चालीसवें अध्याय में एक विशेष मंत्र आता है, हिरण्य हिरण्येन पात्रेण सत्यस्य अभितम मुखम तत्त्वं पुष्सन उपावृण सत्य धर्माय दृष्टि। हे परमात्मा, सत्य का मुख सोने के बर्तन में ढका हुआ है। यह सोने का बर्तन क्या है? संसार। संसार में सत्य को पाना है तो तत्वम पोषण उपावृण, समस्त संसार का पोषण करने वाले ही परमात्मा, उसके आवरण को तू हटा दे। यह सोने के समान संसार दिख रहा है, आकर्षण वाला है। आप देखते हैं ना, माताओं बहनों को सबसे ज्यादा लगाव किससे होता है? सोने के आभूषण से। उनको लगता है कि शरीर पर धारण कर लेंगे तो हम सुंदर दिखने लगेंगे। आपका तन कितना भी सुंदर हो, बुढ़ापे में तो कुरूप हो ही जाएगा।
मन को कोई सुंदर नहीं बनाना चाहता, अपने हृदय को कोई सुंदर नहीं बनाना चाहता और सोचते हैं कि सोना बहुत बड़ी चीज़ है। आजकल राज्य को भी सोने की आवश्यकता पड़ कर रही है, क्योंकि राज्य के मंदिर में जब तक सोने का कलश न लगे, सोने का सिंहासन न लगे, तब तक उसकी सुंदरता नहीं। अरे भाई, ये तो भागवत पुराण में दर्शाया गया है कि सोने में कलयुग का निवास होता है, तो फिर इस सोने को अपनाकर कुछ नहीं होगा। जिस मंदिर में जितना ही सोना चढ़ाया जाएगा, उस मंदिर से ज्ञान और भक्ति उतने ही कोसों दूर चले जाएंगे। आप ये भ्रम मत पालिए कि सोने का सिंहासन बना देंगे तो राज्य साक्षात आकर बैठ जाएंगे। राज्य कहाँ बैठेंगे? अरे तुम्हारा मेरा दिल है, इत आए करो आराम। सेज बिछाई रुच रुच के, यही तुम्हारा विश्राम। राज्य की सेजिया कैसे बनती है? इल्म का पलंग, ज्ञान का पलंग हो, ईमान की चादर हो, समर्पण का तकिया हो और विरह के फूल है। तो देखिए राज्य क्यों नहीं आते हैं? आप सोचेंगे कि सोने का सिंहासन बना दें तो राज्य आएंगे। राज्य कोई देवी देवता नहीं है, उनको सोने का सिंहासन नहीं है। उनके परम धाम के एक कण के साम के तेज के सामने इस सृष्टि के सारे ब्रह्मांड में जितना सोना होगा ना, वो भी फीका पड़ जाएगा। तो वो आपके <laughs> दो चार किलो के सोने के सिंहासन से वो पिघलने वाले नहीं है। वो तो कहते हैं कि मेरे लिए समर्पण का तकिया लाओ, विरह के बिछौने बिछा दो। देखो, इसी को कहते हैं सेज बिछाई रुच रुच के, यही तुम्हारा विश्राम। मेरे प्राणेश्वर, मेरे हृदय के सिंहासन पर आ जाओ, क्योंकि मैंने अपने हृदय के सिंहासन को विरह से, समर्पण से, श्रद्धा से, प्रेम से सिंचित कर रखा है। ये आप बिछौना बिछाते नहीं, राज्य आए कैसे? इसलिए आहार शुद्ध और सत्य शुद्धि, सत्य शुद्धि ध्रुव स्मृति, स्मृति लब्धे सर्व ग्रंथिनाम विप्रमुक्ष। शांति उपनिषद में कहा गया है, आहार की शुद्धि होती है तो बुद्धि की शुद्धता होती है। बुद्धि की शुद्धता से क्या होता है? स्मृति ध्रुव होती है। स्मृति का अटल होने का तात्पर्य क्या है? आपको ये बात अजूबा सी लग रही होगी कि स्मृति की यहां महत्ता क्या है। आप परमधाम से आए हैं, लेकिन आपकी स्मृति में है ये? मैं कहूंगा नहीं। आप जब वाणी पढ़ते हैं, खिलवत परिक्रमा सागर श्रृंगार पढ़ते हैं, तो लगता है कि शायद हम भी परमधाम के होंगे। शायद शब्द जरूर आप लगाते हैं, क्योंकि आपकी स्मृति विभ्रम हो गया है, स्मृति का ह्रास हो चुका है।
बोलचाल में स्मृति का अर्थ याद करना कहते हैं। बताइए, जब आप वाणी पढ़ते हैं तो सब सुंदर साथ के साथ आपको कहना पड़ता है कि हम परम धाम से आए हैं, लेकिन आपको यह याद तो नहीं है कि आपने मूल मिलावे में कैसे बैठक लगाई है, हौज कोसर के अंदर कभी आपने क्रीड़ा की है, पुखराज की चांदनी पर आपने कभी भ्रमण किया है, फूल बाग नूर बाग में कभी भ्रमण किया है, आठों सागरों में कभी स्नान किया है। इसकी स्मृति है आपको? किसी को नहीं है। पढ़ करके आप जानते हैं, क्योंकि पढ़कर तो कोई भी रट्टा लगा कर कोई भी कह देता है, हाँ हम अष्टपर की सारी लीला का वर्णन कर सकते हैं, पूरे महीने की लीला का वर्णन करते हैं, ये तो पढ़ी हुई बातें हैं। आपकी स्मृति में क्या है? मैं दावे के साथ कहता हूँ किसी की भी स्मृति में नहीं है, क्योंकि सबकी परात्म पर फरामोशी का आवरण है और परात्म की नज़र आत्मा के रूप में जीव पर बैठकर इस खेल को देख रही है। जीव ने जो कुछ किया है वो तो याद है, वो उसकी स्मृति में है। जैसे योग दर्शन का एक सूत्र होता है, संस्कारात पूर्व जन्म जाति ज्ञानम। संस्कारों में संयम अर्थात धारणा ध्यान समाधि करने से पूर्व जन्म का बोध होता है कि मैं पूर्व जन्म में इस कुल में था, इस योनि में था। संस्कारों में संयम करने से वो पूर्व जन्म की स्मृति जाग उठती है कि मैं पूर्व जन्म में ये था, लेकिन इस जीव से संबंधित स्मृति जागती है। परात्म से संबंधित स्मृति क्या आपको है? किसी को भी नहीं है। मैं सच कहूं, श्यामा जी को भी स्मृति का आभास नहीं है। यहाँ राज्य सबके दिल में बैठे हैं मार्फत के दृष्टि से, हकीकत के दृष्टि से जब कि आत्मा के धाम हृदय में विराजमान होते हैं तो लगता है, तो उसको परम धाम दिखने लगता है। लेकिन परम धाम में लीला की स्मृति अब भी नहीं है किसी को भी, क्योंकि परात्मा में फरामोशी है। सबकी परात्म पर एक जैसी स्थिति है, चाहे श्यामा जी की परात्म हो, चाहे इंद्रावती की परात्म हो, सब पर फरामोशी है। और उस फरामोशी को हटाने के लिए क्या करना होगा? हमें चितवनी से स्वयं को जागृत करना होगा। यह जो कथन मैंने उपनिषद का उद्धृत किया, केवल यह समझाने के लिए कि आहार शुद्ध सत्व शुद्धि, सत्व शुद्धि ध्रुव स्मृति। बुद्धि यदि शुद्ध नहीं होती है, बुद्धि का परिमार्जन नहीं होता है, तो आपकी स्मृति कभी स्थिर नहीं हो सकती। जीव जीव के स्तर पर है, आत्मा के से इसका कोई संबंध अभी नहीं है। मैं आपको एक दृष्टांत देता हूँ। आप सवेरे भी शराब की एक बोतल चढ़ा लीजिए, रात को भी चढ़ा लीजिए, तो आपको अपनी आत्मा के स्वरूप का क्या बोध रहेगा? क्योंकि जीव की स्मृति ही लोप हो जाएगी। लेकिन यदि आप सात्विक आहार करते हैं तो आप स्वयं को जानने का प्रयास करेंगे, अपने रूप को जानने का प्रयास नहीं करेंगे, स्वरूप को जानने का प्रयास करेंगे। ये कैसे होगा? आहार की शुद्धता से। जो लोग अध्यात्म के मार्ग पर वामपंथ अपना लेते हैं, वामपंथ का असर समझते हैं। कई मंदिर ऐसे हैं जहाँ पशुओं को काटा जाता है, मांस खाया जाता है, शराब पिया जाता है। दिल्ली में भी एक मंदिर है जहाँ वो शराब की प्रसाद चलती है। वो काल भैरव भैरव देवता का मंदिर है, मांस का प्रसाद चढ़ता है और शराब चढ़ती है। धर्म अध्यात्म में मांस और शराब का महत्व क्या है? लेकिन विकृत मानसिकता वाले लोगों ने ये वामपंथ शुरू किया जिसमें इसी को प्रधानता दी जाती है। तो उस आहार का सेवन करने वाला कभी योग का अधिकारी, चितवनी ध्यान का अधिकारी नहीं बनता। इसी तरह से जो लोग खूब लहसुन की छौंक लगाते हैं, खूब लाल मिर्चें खाते हैं, खूब प्याज डुंगरी खाते हैं, गरम गरम मसाले डालते हैं, चार चार कप कड़क चाय पीते हैं, दिखाने के लिए तो आंख बंद करके बैठ लेंगे, लेकिन मैं दावे से कहता हूँ कभी भी उनका ध्यान नहीं लग पाएगा बेचारों का, क्योंकि मन में रजोगुण है। ऊर्ध्वं गच्छन्ति सत्त्वस्था मध्ये तिष्ठन्ति राजसा। जो सतोगुणी होते हैं ऊपर जाते हैं, रजोगुणी होते हैं बीच में बने रहते हैं, न ऊपर जाएंगे न नीचे जाएंगे, नीचे गिरने की संभावना ज़्यादा रहती है। जघन्य गुण वृत्ति तो अधो गच्छन्ति तामसा, और जो तमोगुणी होते हैं दिन पर दिन पतन की तरफ जाते हैं। आपका आहार जितना तामसिक होगा उतना दिन पर दिन आप पतन की तरफ जाएंगे। रजोगुणी होगा तो बीच में बने रहेंगे, आगे बढ़ना है तो आपको सात्विक होना पड़ेगा। इसलिए देखिए हमारे समाज में 400 के लगभग मंदिर हैं, तो क्या इन मंदिरों ने 400 वर्षों में किसी मंदिर ने 400 परमहंस पैदा किए हैं क्या? क्योंकि मंदिर में जब आप भोजन करने जाएंगे तो मिर्च तेल के ऊपर तैर रही होती है, गरम मसाले की सुगंध आ रही होती है, उसको खाकर कौन समाधि लगाएगा, कौन चितवनी करेगा, कौन परम धाम को देखेगा और परमहंस बनेगा? तो ये रजोगुण की प्रवृत्ति जो हमारे मंदिरों में घुस गई है, ये हमारे समाज को पतन की तरफ ले जा रही है। यदि आपको चितवनी का आनंद लेना है तो सबसे पहले तो इस जीवा रानी को बस में कीजिए। ये लपलपाती जीवा आपको पतन की तरफ ले जा रही है। मन की साधना करने के लिए पहले जीवा को जीतिए। जिसने छह रस होते हैं, छह रसों को जीत लिया, जिसने जिह्वा को जीत लिया, उसने समझ लीजिए अपने मन को जीत लिया।
बुद्धि जैसी होगी मन वैसा ही कार्य करेगा। और बुद्धि किसके अधीन है? आहार के वशीभूत है। मैंने कई बार चर्चा में आपको समझाया है। आजकल तो केवल अधिकतर रंगीन टीवी चलती है, आज से पंद्रह साल पहले ब्लैक एंड वाइट टीवी भी चला करती थी। तो आप सोचिए, रंगीन टीवी में आप रंगीन पिक्चर डालते हैं तो वैसे ही दिखती है। चित्त क्या है? चित्त के ऊपर जैसा ही असर डालेगा भोजन का प्रभाव, तो परिणाम यह होता है कि आपका मन भी वैसा ही हो जाता है। मन कैसा है? मन एक स्फटिक मणि की तरह है। मूल रूप में वो श्वेत है, लेकिन जब तमोगुणी अर्थात कालापन का प्रभाव पड़ता है तो आपका मन काला हो जाता है। जैसे स्फटिक मणि के ऊपर काला पदार्थ रख दीजिए तो मन पूरी मणि का रंग काला हो जाता है। पीला रख दीजिए तो पीला दिखने लगती है। लाल रंग का फूल रख दीजिए तो पूरी मणि का रंग बदल जाएगा। उसी तरह से आपका मन प्रकृति से जितना तमोगुण को ग्रहण करेगा वैसा ही हो जाएगा और इंद्रियाँ उसके अनुसार ही कार्य करेंगी। उड़ीसा में नहीं, मैं कालिम्पोंग गया हुआ था, एक सुंदर साथ के घर ठहरा हुआ था। उस सुंदर साथ के घर एक बहन आई थी। मैं उसको समझा रहा था कि तुम मछली खाना छोड़ दो। वो कह रही थी कि स्वामी जी क्या करूँ, मैं भी जानती हूँ कि ये पाप है, लेकिन जब पड़ोस में कोई मछली बना रही होती है, उसकी सुगंध मेरे नाक में आती है तो मेरे से रहा नहीं जाता। जिसने मछली नहीं खाया है, उसको सुगंध नहीं, दुर्गंध लगेगी और उसको हो सकता है उल्टी भी हो जाए। लेकिन जिसको मछली का संस्कार है, उसकी दुर्गंध सुगंध में परिवर्तित हो जाती है। शराब की दुर्गंध भी उसको प्राणों से प्यारी लगती है। क्यों? क्यों उसकी वासना उसको खींच रही होती है। तो इसी तरह से मैं कह रहा हूँ, मन को यदि जीतना है तो आहार को जीतना पड़ेगा। आप मांस खाकर शराब पी करके योगी नहीं बन सकते हैं। तली हुई ये लाल मिर्च के पकौड़े खाकर, खटाई खाकर, खूब गरम गरम मसाले खाकर आप समाधि नहीं लगा पाएँगे। बैठ जरूर जाएँगे, शरीर को जबरन बैठाएँगे, लेकिन आपका मन भागता रहेगा। मन जब तक स्थिर नहीं होगा तब तक आपका ध्यान कैसे स्थिर होगा, समाधि कैसे लगेगी? लेकिन जिसको राज्य के प्रेम का रस मिल गया, उसको मिर्चे और चाय में और पकौड़े में कोई रस नहीं आता। उसको लगता है कि क्या है, मैं जहर खा रहा हूँ। लेकिन जिसको चितवनी का रस नहीं मिला, प्रेम भक्ति का रस नहीं मिलेगा, उसको तो यही समझेगा कि बिना मिर्च के, बिना लहसुन प्याज के सब्जी कैसी होती है, घास खा, घास पात हम खाने के लिए हैं क्या?
पहली बार जब Sarsawa में शिविर लगा था तो मुझे बार बार सोच सुनना पड़ता था। गुजरात के सुंदर साथ यही कहते थे कि हम तो बुरी फंस गए हैं, यहाँ तो घास पात ही खाने को मिलती है, क्योंकि चितवनी के शिविर में तो आप जानते हैं थोड़ा शक्ति बढ़ जाती है। लेकिन अभी ये शक्ति विपसना वालों की चौथाई भी नहीं है, उनमें तो ज़्यादा ही शक्ति है। अभी जैसे अभी गुजरात वाले जाने की तैयारी कर रहे हैं, विपसना में आप होते हैं तो पहले ही दिन लिखित लिया जाता है कि दस दिन का कार्यक्रम है तो आपको दस दिन बाहर नहीं निकलने दिया जाएगा, कोई किसी से बात नहीं करेगा, सारे मोबाइल छीन लिए जाते हैं। यदि पति पत्नी ने दो मिनट बात कर लिया तो उसी समय गेट से बाहर। और यदि मैं वैसा नियम लगा दूं तो मैं यहाँ देखूंगा तो शायद दस भी न मिले, क्योंकि हमारे समाज में चितवनी का भी महत्व नगण्य है, भक्ति का महत्व नगण्य है। दिखावे कर्मकांड की जो भक्ति है, देखिए गरबा खेलना होगा तो कोई नहीं थकेगा, पूरी पूरी रात गरबा होंगे, परिक्रमा करनी हो कोई थकेगा नहीं। लेकिन जब चितवनी की बात आती है, आप देखिए संसार के लोग जो न आत्मा को मानते हैं न परमात्मा को मानते हैं, दस दस घंटे ध्यान करते हैं। आप यहाँ तो चार घंटे कराया जा रहा है, अभी अभी छोटा शिविर है, यहाँ भी एक ग्रुप को पहले आठ घंटा तक कराया जा चुका है, लेकिन कोरोना कारण अभी वो वर्गीकरण नहीं हो सकता कि संख्या थोड़ी है। आप सोचिए, हम सुंदर साथ आज कहाँ खड़े हैं। हमें सारे संसार का पथ प्रदर्शक होना चाहिए था, सबको चितवनी के मार्ग पर ले जाना चाहिए था। हम पथ प्रदर्शक कहाँ बने हैं, हम तो खुद को भी नहीं जानते कि चितवनी क्या होती है। मंदिरों में घंटी घड़ियाल के सिवा कुछ नहीं होता, न किसी को चितवनी आती है, न कोई करता है, न कोई कराता है। इससे बड़ा दुखद और क्या नहीं होगा। आज मंदिर क्या बने हैं, केवल भंडारे के स्थान बने हैं। रसोइयाँ बुक हो जाती हैं, भंडारा खा रहे हैं, खिला रहे हैं, किसी को नहीं मतलब है कि चितवनी क्या होती है। अब आप समझिए, अभी मैं कह रहा हूं कि बुद्धि सारथी है, मन लगाम है, इंद्रियां घोड़े हैं। यदि घोड़ों को सही दिशा में ले चलना है तो लगाम को सही दिशा में चलना होगा। लगाम तभी चलेगी जब बुद्धि रूपी सारथी सही हो, और बुद्धि रूपी सारथी को सही रखने के लिए आहार का शुद्ध होना बहुत आवश्यक है। समाज को सुधारने के लिए पहले आहार की शुद्धि। आहार की शुद्धि का मतलब छूत छात नहीं। वैष्णव लोग क्या करते हैं, उनके चौके में कोई चला जाए तो कह देंगे कि मेरा चौका अशुद्ध कर दिया। छूत छात को ही भोजन की शुद्धि मानते हैं। अब तो कुछ कम हो गया है। मैंने बचपन में वैष्णव महात्माओं का कर्मकांड देखा है, लेकिन उनकी जीवा पर कोई कंट्रोल नहीं होता।
प्याज भी खूब खाते हैं। प्याज को क्या आप कहते हैं? राम लड्डू। ये राम लड्डू नहीं है, रावण लड्डू है। मिर्च को लंका कहते हैं, नमक को रामरस कहते हैं। रामरस नहीं, ये भी रावण रस ही है, कंस रस है। स्वादिष्ट पदार्थ खूब खाएँगे और कहेंगे कि हमारे चौके में कोई आना नहीं चाहिए, लकड़ी को धो करके जलाए, लकड़ी जलाओ धोए जल, पानी में चुपाई आती है ना, वैसे वैष्णव महात्मा भी लकड़ी को धो धो करके जलाते हैं। हमारे समाज में भी एक परमहंस हुए हैं, नाम के परमहंस हैं, वो अपने कमरे में छिपकर काली जी की भी पूजा करते थे, शालिग्राम की भी पूजा करते थे, लेकिन बड़ी गादी के महंत थे, उनको परमहंस उनके नाम के आगे लिखा जाता है। वो भी लकड़ी को धो धो करके जलाया करते थे। आप उनसे मिलने जाइए तो दो तरह के स्वरूप साहब रखते थे, एक अशुद्ध स्वरूप साहब, एक शुद्ध स्वरूप साहब। मतलब आप शुद्ध स्वरूप साहब को पढ़ना चाहते हैं तो भीगे कपड़े से स्नान करके आइए, कपड़े मत उतारिए, भीगे कपड़ों से उस स्वरूप साहब को खोल सकते हैं। इस कर्मकांड से राज्य कभी मिला नहीं करते। ये तो वैष्णव का कर्मकांड है जो हमारे समाज में चला गया। आप सोचिए, बुद्धि को शुद्ध करना है, मन को शुद्ध करना है, तभी तो ये मन राज्य के चरणों में लगेगा। मन की साधना जब होगी, देखिए आसन को सिद्ध करने के लिए क्या करना पड़ता है? स्थिर होकर बैठने का अभ्यास करना पड़ता है। लेकिन योग दर्शन का एक सूत्र कहता है, अनंते वा समापन्नम चित्तम आसनम निवर्तयति। अनंते, अनंत परमात्मा में जब ये मन लग जाता है, चित्त लग जाता है, तो आसन स्थित हो जाता है। आप जितने सुंदर साथ बैठे हैं, सबके सामने यह सुंदर पिक्चर दिखाई जाए तो क्या आप में से कोई भी कह सकता है कि अब कमर में दर्द हो रहा है? बोलिए। तीन घंटे तक बढ़िया संगीत वाली पिक्चर जिसकी स्क्रिप्ट बहुत अच्छी हो, आपको यहाँ दिखाई जाए तो सत्तर साल की कोई वृद्ध माता होगी, उसको भी यही लगेगा कि चलती रहे, तीन घंटे तक कभी शिकायत नहीं करेगी कि कमर में दर्द हो गया। तीन घंटे के लिए मैं चितौनी में बैठा दूँ तो उसके बाद कोई अगले साल कोई नहीं आना चाहेगा। क्यों? क्योंकि राज्य से प्रेम नहीं है, आपका मन राज्य में लगा नहीं है। आसन को स्थिर करना है, अनंते वा समापन्नम चित्तम आसनम निवर्त्यत, इस चीज को याद कर लीजिए। और मन राज्य में कब लगेगा? जब शुद्ध होगा तभी तो। जब आपका आहार ही अशुद्ध है, आपके, आप जो भोजन करते हैं उसका स्थूल भाग तो मल बन जाता है, सूक्ष्म भाग रस बनता है, और उससे भी जो सूक्ष्म भाग होता है उससे मस्तिष्क के विचार तंतु बनते हैं। आप शराब पी लीजिए, आपके विचार बदल जाएंगे। मांस खा लीजिए और ध्यान में बैठ जाइए, क्या आपका ध्यान लगेगा?
आपके विचारों में तमोगुण का प्रभाव हो जाएगा। सात्विक आहार कीजिए तो आपके विचारों में सात्विकता आ जाएगी। राक्षस को भी यदि सात्विक आहार दिया जाए तो देवता बन जाएगा, और देवता को भी यदि तामसिक आहार दीजिए तो राक्षस बन जाएगा। मैं यही कहूँगा कि धार्मिक स्थानों से राजसी भोजन का तो पूरी तरह से प्रतिबंधन हो जाना चाहिए। अधिकतर हमारे समाज के चाहे मंदिर हो चाहे आश्रम, जाकर देखिए भोजन में इतनी मिर्च पड़ती है, इतने गरम मसाले डाले जाते हैं, कहीं कहीं तो लहसुन प्याज का भी प्रचलन होता है। हाँ, राज्य के भोग में नहीं जाता, लेकिन वहाँ के रहने वाले खाते हैं। परिणाम क्या होगा? वहाँ आशा नहीं करनी चाहिए कि वहाँ कोई विद्वान पैदा होगा महान, या कोई बड़ा परमहंस पैदा होगा, या वहाँ कोई ध्यान की प्रक्रिया चलाई जाएगी। ये नींव है। नींव कमजोर रहेगी तो कभी अच्छा भवन खड़ा नहीं हो सकता। मैं वही कह रहा था, शरीर की साधना आसन के रूप में। तन आपने कहा है ना आरती के समय में, आरती का अर्थ क्या होता है? नीचे से उठाकर ऊपर तक करते हैं और आरती शब्द से बना है सर्वस्व समर्पण, नख से सिख तक हम आपको समर्पित होते हैं। आरती का भाव यह है। और आरती करते समय आप कहते हैं कि तन मन जीव निछावर किन्नो, राजी मेरा तन मेरा मन मेरा जीव आपके लिए समर्पित है, कुछ नहीं करते। एक जीवा का समर्पण तो कर नहीं सकते कि राज्य के लिए मिर्च छोड़ दें, ये कड़क चाय छोड़ दें, गरम मसाले छोड़ दें। राज्य छूटे तो छूटे, ये नहीं छूटना चाहिए। जब तक ये मोह का बंधन रहेगा कहाँ से राज्य दीदार देंगे? इसलिए तन की साधना आसन सिद्धि के रूप में, मन की साधना आप शुद्ध सात्विक आहार कीजिए जिससे आपकी बुद्धि शुद्ध हो। बुद्धि के अधीन है चित्त, चित्त के अधीन है मन। बुद्धि शुद्ध हो जाएगी तो मन भी अपने आप शुद्ध हो जाएगा। मन आपका शुद्ध हो जाएगा तो आप पर किसी भी माया का असर ही नहीं पड़ेगा। गौतम बुद्ध ने अपने दो शिष्यों को भेजा, एक को भेज दिया हिमालय और एक को भेज दिया वेश्यालय में। दोनों को छह महीने के बाद आने के लिए कहा गया। छह महीने के बाद जब वेश्यालय में से आता है शिष्य, गौतम बुद्ध उसको गले लगाते हैं और शिष्य पूछता है, दूसरा हिमालय से जो साधना करके आता है उसको गौतम बुद्ध गले नहीं लगाते। वो पूछता है कि भगवान मैं तो हिमालय पर था, बर्फ की चोटियों के बीच में बैठकर साधना की, मुझे आपका इतना स्नेह क्यों नहीं मिला? और ये जो वेश्यालय में रहकर आया है इसको आपका प्रेम का पात्र कैसे बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ? बुद्ध कहते हैं कि देखो तुम उस हिमालय में थे जहाँ भोग का कोई साधन ही नहीं था, तो मन को नियंत्रण में लाना तो बहुत सरल सी बात है, जहाँ कुछ है ही नहीं। और ये तो वेश्यालय में रहता था, किसी भी क्षण इसके ऊपर पाप आ सकता था, लेकिन कितने कठिन संघर्ष से, कितनी दृढ़ता के साथ इसने अपने मन को पवित्र किए रखा है, इसलिए मेरे प्रेम का पात्र यही है। पहला अधिकार इसका है। तो जिसने अपने मन को शुद्ध कर लिया उसके ऊपर माया का आवरण नहीं हो पाएगा। इसलिए मन को शुद्ध करने के लिए पहली प्राथमिकता आपको देनी होगी आहार शुद्ध की। हर कोई सोचता है, सब सुंदर साथ कहते हैं कि क्या करें, चितवनी में तो बैठते हैं, मन भागता रहता है। कारण को हटा दीजिए, कार्य अपने आप हट जाएगा। मन अशुद्ध कैसे होता है? एक तो चित्त के बुरे संस्कार जब जागृत होंगे तो मन अशुद्ध होगा। चित्त के बुरे संस्कारों को जागृत होने से रोकने के लिए एक ही तरीका है। पहला तरीका है समाधि का, ध्यान का। सुंदर साथ सोचते हैं कि क्या करें, हमारे मन में विकार हैं, जब तक ये दूर नहीं होंगे तब तक राजी तो मिलेंगे नहीं। तो कई निराश होकर बैठ जाते हैं कि जब मन हमारे चित्त में तो इतने विकार हैं, हम कहाँ से ध्यान कर पाएंगे। ऐसा सोचने से तो काम नहीं चलेगा। कोई परमहंस भी होता है तो शुरू में उसके भी चित्त में विकार पैदा होता है। जन्म से कोई भी पूर्णतया निर्मल नहीं होता। ये तो कर्मभूमि है। आप बर्तन को जितना धोएंगे उतना ही साफ होगा। इसलिए आप यह मत देखिए कि मैंने कितने पाप किए, आप यह देखिए कि मेरे सामने मेरा प्राणेश्वर अक्षरातीत है और उसको पाने के लिए मुझे चितवनी में लगना है। जैसे जैसे चितवनी में लगते जाएंगे, जैसे काले कोयले को जब आग में डाला जाता है तो कोयला क्या होता है, पहले गर्म होता है, फिर लाल होता है और आग की तरह दहकने लगता है। जिस आग ने जलाया उसी के जैसा हो जाता है। वैसे चितवनी में जब आप डूबेंगे तो आपकी अवस्था भी ऐसी होने लगती है। एक चौपाई आती है, हके दोस्त कहे औलिए भये ऐसे जो बुजुर्ग, इनों को देखे से सबाब जैसे याद किए हुए हक। इतनी बड़ी शोभा ब्रह्मात्माओं की होती है।
इन्हों को देखे से सब आप किसी ब्रह्मात्मा का दर्शन कर लीजिए तो वैसे पुण्य मिलता है जैसे याद किए हुए हक। राज्य को याद करने में, राज्य से प्रेम करने में जो पवित्रता मिलती है, वह पवित्रता किसी ब्रह्मात्मा के नेत्रों से दर्शन करने मात्र से मिल सकती है। लेकिन उस मंजिल तक पहुंचने के लिए उस ब्रह्मात्मा को क्या करना पड़ता है? अपने हृदय में अपने प्राणेश्वर की छवि को अखंड रूप से बसाना पड़ता है और इसके लिए चितवनी के मार्ग में चलना पड़ता है। हर परमहंस उन संघर्षों से होकर गुजरता है, क्योंकि उसका जीव जिस तन को लेकर बैठा है वह तन भी काम विकार से पैदा हुआ होता है। उसके माता पिता भी किसी न किसी रूप में काम, क्रोध, मद, लोभ, अहंकार से युक्त रहे होते हैं। उसका जीव स्वयं लाखों जन्मों से काम, क्रोध, मद, लोभ, अहंकार के विकार में फंसा होता है। अब उस कीचड़ को हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा? आंख मूंद कर अपने परात्म स्वरूप की भावना कीजिए। ज्ञान की महत्ता किस लिए है? अभी वाणी के हजारों पाठ हो जाते हैं हर साल पूरे देश में। चौपाइयों को पढ़ा जाता है उसमें, अच्छी बात है, किसी तरह वाणी को पढ़ा तो जा रहा है, लेकिन पढ़ने से श्रेष्ठ क्या है? उसका चिंतन। चिंतन से भी श्रेष्ठ क्या है? उसको आचरण में लाना। ज्ञान ये दर्शाता है कि आपका निज स्वरूप क्या है। ये तो मिट्टी का तन है, कभी आप बच्चे थे, कभी युवा थे, बूढ़े हो जाएंगे, फिर मर जाएंगे। आप ये नहीं है जो दिख रहा है। देखिए, गीता में एक बहुत ऊंची बात कही गई है, शायद हम सम, समझते नहीं उस पर। देहिन अस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्ति धीरा तत्र न मुह्यत। इस जीव के जैसे शरीर में कुमार अवस्था होती है, यौवन अवस्था होती है और वृद्धावस्था होती है, वैसे जब दूसरे शरीर की प्राप्ति होती है, शरीर छूटता है, तो जो धैर्यशाली पुरुष होता है उसमें मोहित नहीं होता है। धैर्यशाली पुरुष का मत का तात्पर्य क्या है? जिसने धीरता को ग्रहण कर लिया, ज्ञान दृष्टि से जिसने कुटस्थ अवस्था को प्राप्त कर लिया। जब आप जवान होते हैं तो बहुत अच्छा लगता है कि मैं कितना सुंदर हूँ। किशोरावस्था में सुंदरता सबसे ज़्यादा होती है। उम्र ढलने लगती है, बालों में सफ़ेदी होने लगती है, तो वो व्यक्ति क्या कहता है, अब तो मैं बुढ़ा होने लगा हूँ, मेरे बाल सफ़ेद होने लगे हैं। सफ़ेद बालों को बेचारा काला करने का प्रयास करता है, किसके लिए? खुश होने के लिए कि नहीं मैं बुढ़ा नहीं हो रहा हूँ। शरीर तो अंदर से बूढ़ा हो रहा होता है, लेकिन ऊपर से दिखाना है कि नहीं, मैं तो बुढ़ा नहीं हुआ। दांत टूटने लगते हैं, नए दांत लगवा लेता है। चेहरे पर कुछ क्रीम पॉलिश कर लेता है कि मेरा चेहरा बचपन की तरह, युवा, युवावस्था की तरह सुंदर दिखता रहे। उस बेचारे को पता ही नहीं है कि रे पागल, तू शरीर है ही नहीं, तो वृद्ध भी हो जाएगा तो, तो भी तू, तू वृद्ध नहीं है, तेरा शरीर वृद्ध है, तेरा शरीर बचपन का है, किशोर अवस्था का है, तो इस शरीर से परे है। राजकुमार सिद्धार्थ ने यही तो देखा था, एक वृद्ध को देखा जो लाठी के सहारे चल रहा है। राजकुमार सिद्धार्थ सोचते हैं, पूछते हैं कि क्या मैं भी बूढ़ा हो जाऊंगा? सारथी कहता है कि राजकुमार, समय आने पर प्रत्येक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है। जब उन्होंने मरे हुए को देखा, पूछा कि क्या मैं भी मर जाऊंगा? सारथी कहता है कि हर व्यक्ति समय आने पर मर जाता है। सिद्धार्थ को यह चोट लगती है कि जब बूढ़ा होना है, मर जाना है, मेरी सुंदरी पत्नी यशोधरा भी बूढ़ी हो जाएगी और वो भी मर जाएगी, तो नहीं, मुझे इस प्रपंच में नहीं पड़ना है, मुझे तो मृत्यु और वृद्धावस्था से रहित होना है। कब इससे मुक्त हुआ जाएगा? इसके लिए उन्होंने घोर साधना प्राप्त की और सत्य को माना कि मैं इस शरीर से परे हूँ। वैसे आजकल के जो बौद्ध मत के अनुयायी होते हैं, न आत्मा को मानते हैं न परमात्मा को मानते हैं, किंतु बुद्ध ने समाधि में देखा कि यह सृष्टि अनंत बार बनी है, अनंत बार प्रलय को प्राप्त हो गई है। मैं अनेक बार जन्मा हूँ, अनेक बार मरा हूँ, लेकिन शरीर के जन्म और मरण से मैं परे हूँ। इस सत्य को जो जान जाता है उसको बुद्ध कहा जाता है। आपके लिए यह ज्ञान तो बहुत छोटा है, आप तो जीव भाव से भी परे की बात करते हैं, आत्मा की बात करते हैं, परात्मा की बात करते हैं। आप तो ये कहते हैं कि हम मूल मिलावे में बैठे हैं, मूल मिलावे में राज्य के सम्मुख बैठे हैं, आपके और राज्य के स्वरूप में कोई अंतर नहीं है। अक्षरातीत के आप अंग कहलाते हैं, आप स्वलीला अद्वैत के वासी कहलाते हैं आप। लेकिन देखा जाए तो हमारे समाज की स्थिति क्या है? हम तो गौतम बुद्ध के दर्शन के सामने अपने को प्रस्तुत नहीं कर पा रहे हैं, गीता के उस तत्व ज्ञान को भी हम आत्मसात नहीं कर पा रहे हैं कि धीरा तत्र न मुह्यात। हमारे सुंदर साथ में कई वयोवृद्ध सुंदर साथ में मुझसे मिले हैं। मैंने कई बार देखा है वृद्ध सुंदर साथ को भी सारा ध्यान मेकअप में लगा देते हैं। बहनों को नहीं, मैं पुरुषों को मैं कह रहा हूँ।
अरे भाई, शरीर वृद्ध हो गया है तो इसको कबूलिए, शरीर वृद्ध हो गया है। आप अपनी परात्म को तो देखिए, आपकी परात्म कितनी सुंदर है। आप अपने को आत्मभाव में क्यों नहीं लाते, शरीर भाव में क्यों पड़े रहते हैं? मैं ये कह रहा हूँ, जिस दिन आपको अपने स्वरूप का बोध हो जाएगा कि मैं स्वरूप हूँ, रूप नहीं, मैं परात्मा हूँ, और उस भाव से जब आप चितवनी में लगेंगे तो ये सब कुछ सपना जैसा प्रतीत होता है। मैं ये नहीं कहता कि शरीर में गंदगी लपेटे रखी है। जो यम के बाद नियम होते हैं उसमें पहला शौच ही है। शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान। और इसको योग को सरल रूप में प्रस्तुत किया जाए तो इसको क्रिया योग कहते हैं। तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान, क्रिया योग है। क्रिया योग का अर्थ तात्पर्य क्या है? जो क्रियात्मक रूप है। तप इंद्रियों को विषय में न जाने देना। स्वाध्याय का अर्थ होता है आत्मचिंतन। और ईश्वर प्रणिधान, परमात्मा पर अटूट निष्ठा, अटूट समर्पण। समाधि तक पहुंचने के लिए क्या चाहिए? शुद्ध सात्विक आहार। पहली आवश्यकता है शुद्ध सात्विक आहार, जिसके बारे मैंने आपको बताया। अटूट समर्पण, अटूट श्रद्धा, दृढ़ अभ्यास, प्रबल पुरुषार्थ। जब तक प्रबल पुरुषार्थ नहीं होगा, अटूट श्रद्धा नहीं होगी, समर्पण नहीं होगा, अटूट विश्वास नहीं होगा, आपकी सुरता राज्य के चरणों में कैसे पहुंचेगी? मैं आपको एक दृष्टांत देता हूं। हमारे साथ क्या हो रहा है, जैसे दस व्यक्तियों को खड़ा कर दिया गया एक पंक्ति में और कहा जा रहा है कि गिन कर बताओ कितने, ये नहीं बताया गया कि कितने हैं। गिनने वाला हमेशा नौ बताएगा, दूसरे को गिनेगा, अपने को नहीं गिनता है। वैसे ही हमारे साथ हो रहा है। हम अपनी आत्मा के धाम हृदय में बसे हुए राज्य को नहीं जानते, अपने स्वरूप को भी नहीं जानते हैं, क्योंकि हमारी आंखें किसको देखती हैं? शरीर को देखती हैं।